दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए कुछ धमाकेदार टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ। बहुत ही ज़्यादा यूजफुल और पैसों की बचत करने वाले टिप्स हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारी पहली टिप है इस तरीके के प्लेट्स के लिए। दिखने में बहुत ही सुंदर लगती है, पर यूज करते करते ये येलो दिखने लगती है। साथ ही में इस तरीके के दाग भी पड़ जाते हैं इसके ऊपर, जो कि नॉर्मल अगर वॉश करोगे ना बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया एक सही तरीका लेके आई हूँ, जिससे कि कम टाइम में कम मेहनत में ये दाग निकल जाएंगे। तो इस दाग जो है या फिर जो भी कटोरी खराब हुई है उसके ऊपर आप डालिए थोड़ा खाने वाला सोडा और थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। उसके बाद हमें थोड़ा सा वॉशिंग पाउडर डालना है। चाहो तो आप कोई भी बर्तन वाला साबुन भी थोड़ा सा डाल सकते हो। उसके बाद देखिए थोड़ा सा गर्म पानी ले लीजिए और इसे आप दो मिनट के लिए, अगर बहुत ज़्यादा ज़िद्दी दाग है ना, दो मिनट के लिए आप इसे गर्म पानी डाल के रख दीजिए, या फिर जैसे हाथों से इस तरीके से स्क्रब कर रही हूँ, बिल्कुल यही तरीका आपको यूज़ करना है। कोई भी स्क्रबर लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो हमने इसके अंदर नमक डाला है ना, वो स्क्रबिंग का बहुत ही अच्छे से काम करता है और सारा दाग निकालने में मदद करता है। साथ ही में इसमें अगर हम तार वाली जो स्क्रबर होती है ना वो यूज़ करेंगे तो ये पूरे जो बर्तन है ना वो ख़राब हो जाते हैं, उसके ऊपर निशान हो जाते हैं। तो ये गलती आपको बिल्कुल नहीं यूज़ करनी। हल्के हल्के हाथों से हमने ये दाग निकाल लिया है और रिजल्ट बिल्कुल आपके सामने है। पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और हमारी नेक्स्ट टिप है इस तरीके के वाटर बॉटल के लिए। हर घर में बहुत सारी वाटर बॉटल इस तरीके से पड़ी रहती है, पर इसका हम ज़्यादातर पानी भरने के लिए यूज़ करते हैं। पर आज हम इसका हटके अलग यूज़ करेंगे, क्योंकि इसके जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। चाकू की मदद से आज कैंची से बहुत ही आराम से हिस्सा कट हो जाएगा। इस तरीके से हमें दो ये ऊपर वाले हिस्से बॉटल के चाहिए। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा मजबूत ये होता है और दिखने में भी अच्छा दिखता है। देखकर चौंक जाओगे, ऐसा ही है आपको मैं दिखाने वाली हूँ इसका एक organiser बना के। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हम इसे आमने सामने रखेंगे। बिल्कुल भी परफेक्ट आपको कट करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया तो भी चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमें लेना है टेप और ट्रांसपेरेंट टेप लीजिए, जिससे कि दिखेगा नहीं। चाहो तो यहाँ पे आप ग्लू गन या फिर फेविक्विक का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए बहुत ही आराम से इसके ऊपर हम जैसे चार पांच लेयर लगाएंगे ना तो बहुत अच्छे से ये मजबूत हो जाएगा। और ये क्यूट सा छोटा सा मिनी मैंने यहाँ पे organiser जो बनाया है ना वो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। एक तो आपका घर ऑर्गेनाइज रहेगा, ट्रैवलिंग में आप बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें जो है वो आराम से लेके जा पाओगे। तो ये देखिए कितना मजबूत बना है। तो इसे देखिए एक साइड से अगर खोलोगे तो ये पूरी डिब्बी बन गई है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो तो पर्स में भी आप इसे रख सकते हो, जिससे कि छोटी-छोटी जो ये पिन्स होती है या फिर कुछ बिंदी होती है, कोई भी छोटी-मोटी चीज़ें आराम से पर्स में एक साइड में रहेगी। साथ ही में इसका रीयूज़ भी हो जाएगा। ज़रूर ट्राई करें और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे यूजफुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और देख सकते हो बहुत ही सुंदर और मजबूत ये हमने बना लिया है छोटू सा organiser, जो कि दिखने में बहुत सुंदर लग रहा है। और हमारी नेक्स्ट टिप है इस तरीके के टिफिन के लिए। आजकल सभी के घर में ये जो टिफिन होते हैं ना वो देखने को मिलते हैं, पर दिखने में जितने अच्छे लगते हैं, खाना भी सही रहता है, उतना ही इसे साफ करने का सही तरीका भी जान लेना चाहिए, क्योंकि इसमें जो रबर लगी होती है ना इसे हम निकाल के साफ नहीं करते और देखिए दिन ब दिन इसके ऊपर गंदगी जमा होती जाती, जो कि फिर खाने के डिब्बे में हम इसे यूज़ कर रहे हैं तो बिल्कुल ये गंदगी कुछ दिनों में खाने में भी चली जा सकती है। तो आपको क्या करना है, इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप इसे धो रहे हो तो ये जो रबर है ना इसे आपको निकालना है इस तरीके से। हर बार नहीं, पर जैसे दो से तीन बार जैसे यूज़ कर लेते हो, उसके बाद ये रबर निकाल के धो दीजिए, जिससे कि ये साफ भी रहेगा, साथ ही में हमारा डिब्बा भी बहुत ही अच्छे से क्लीन होगा। आप ये वीडियो किस गांव से शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुंचा मुझे पता चल सके। चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। इस तरीके के कटर जरूर आपके घर में भी होंगे, पर थोड़े दिनों बाद ये ब्लेड है ना थोड़ी खराब हो जाती है, जंग लगता है, तो हम सोचते कि ये कटर फेंक देते, नया कटर लेके आते, पर इससे क्या हमारा खर्चा ही हो जाएगा। जैसे घर की औरतें हम ज्यादातर किचन में ही ध्यान देते हैं, पर सब चीज में घर में नॉलेज भी होनी चाहिए और ध्यान भी देना चाहिए, क्योंकि खर्चा अगर कंट्रोल में रखना चाहिए और साथ ही में हमारे इमरजेंसी में बहुत सारी बातें काम आती है। तो यहाँ पे देखिए जो कटर है ना, इसके पीछे एक ब्लैक वाला हिस्सा आपको दिखाई दे रहा होगा, ये दूसरा कटर है, इसमें से ये गिर गया है जो बहुत पुराना है, और ये जो नया कटर है इसमें एक छोटा सा ब्लैक वाला हिस्सा है पीछे, जो इसे हमें खींचेंगे ना बहुत ही आराम से निकल जाएगा। कटर में लगी हुई ब्लेड खराब हो गई तो आप इस तरीके से उसे निकाल सकते हो। हार्डवेयर के दुकान में बहुत ही सस्ते में इस तरीके से ब्लेड मिल जाती है और नई ब्लेड इस तरीके से लगा भी सकते हो बहुत ही आराम से। इससे आपको नया कटर खरीदने की जरूरत ही नहीं है। और ये देखिए यहाँ पे इसे लगा लीजिए, बहुत ही अच्छे से बैठ जाता है। ये छोटी छोटी बातें अगर हमें पता होती है ना, पैसों की भी बचत हो जाती है और इमरजेंसी में हमें काम भी आती है। जरूर ट्राई करें। और ये देखिए बहुत पुराना हो चुका है तो ये पीछे वाला ब्लैक हिस्सा निकल गया, तो जैसे हम खींचेंगे ना बिल्कुल आर पार ये निकल रहा है। बिल्कुल जो भी कटर की डिजाइन हो इस तरीके से आप उसे खोल सकते हो। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है प्याज के लिए। हर घर में प्याज बहुत ही ज्यादा यूज किया जाता है, दिन में हम बहुत बार प्याज का यूज करते हैं। जैसे इसे काटते आंखों से आंसू निकलने लगता है। साथ ही में आपने बहुत सारी ऐसी टिप्स देखे होंगे कि इसे पानी में डालते हैं तो ये जो आंखों में आंसू आता है ना वो आना बंद हो जाता है, पर इससे हमारा एक बहुत ही बड़ा नुकसान हो जाता है। सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगी। साथ ही में अगर आप बिरयानी के लिए या फिर सब्जी के लिए, ग्रेवी के लिए प्याज काट रहे हो तो बहुत ही बारीक प्याज चाहिए होता है, जो कि हमें नहीं काटना आता, हाथों में लगने का भी डर रहता है, टाइम भी चला जाता है। रेगुलर जैसे हमें प्याज चाहिए होता है उतना तो हम आराम से काट लेंगे, पर बहुत अगर बारीक प्याज चाहिए होता है जैसे कि बिरयानी के लिए, ग्रेवी के लिए, तो वो प्याज काटना मतलब बहुत झंझट लगता है, टाइम तो लगता ही है, क्योंकि प्रोफेशनल जो होते हैं ना उनको ये काम आसानी से आ जाता है, हमें नहीं आता तो हम धीरे धीरे से इसे काटने लगते हैं। अब आंखों में आंसू आने लगते हैं, टाइम भी लग जाता है, तो ये दिक्कत आपकी दूर होने वाली है। बिना चाकू के हम इसे काट सकते हैं, वो भी आंखों में आंसू आए बिना। यहाँ पे आपको जो प्याज है ना उसे पूरे पानी में नहीं डालना, ये गलती बिल्कुल भी ना करें। इसके जो नुकसान है ना मैं आपको आगे बताऊंगी। तो पहले देखिए इसे सही तरीका क्या है पानी में रखने का। तो यहाँ पे पानी के ऊपर मैंने छन्नी रखी है और इस तरीके से थोड़ा सा पानी छन्नी के ऊपर आया है, ज़्यादा नहीं आया, आप देख सकते हो। और ये जो प्याज है ना जिसे आपको काटना है उसे बस इस तरीके से रख दीजिए, नीचे का हिस्सा नीचे ही रहना चाहिए। थोड़ा सा पानी में डिप हुआ तो ये जो इसमें से लिक्विड निकलता है ना, जो आंखों में आंसू लाता है, वो निकल जाएगा और पूरा प्याज भी गीला नहीं होगा। जैसे ही पूरा प्याज गीला होता है आपने देखा होगा, पानी में से निकाल के हम प्याज को कट करने लगते हैं और गीले प्याज को ही हम डालते तड़के में। जैसे ऑयल के अंदर गीला प्याज चला जाएगा तो सारा ऑयल इधर उधर उड़ने लगता है, जिससे कि हमारा किचन भी गंदा होता है, गैस स्टोव भी गंदा होता है और साथ ही में ऑयल भी वेस्ट हो जाता है। ये आपने बहुत बार देखा होगा कि जैसे ऑयल में पानी पड़ता है तो ऑयल इधर उधर होने लगता है। या फिर जैसे बिरयानी के लिए आपको प्याज चाहिए तो जैसे गीला प्याज आप काटोगे और पूरे ऑयल में से फ्राई करने के लिए डालोगे तो पूरा ऑयल जो इधर उधर जाएगा वो तो काम बढ़ाएगा ही, साथ ही में हमारे स्किन के ऊपर उड़ने का भी, ऑयल आने का भी डर रहता है। तो ये दिक्कत आपके साथ अभी तक होती होगी, पर आज के बाद बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हमने इसे बिल्कुल जाली में रखा था तो पूरा प्याज गीला होता भी नहीं है और इसमें से सारा जो लिक्विड होता है जो आंखों में आंसू लाता है वो भी निकल जाता है। तो ये तरीका तो बेस्ट है। प्याज को काटने से पहले इसे छन्नी में ज़रूर रखिए। उसके बाद देखिए हमें यहाँ पे लेना है पिलर, जो कि हर घर में होता है। आलू का ऊपर का छिलका निकालने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं और इसकी मदद से आज हम काटेंगे प्याज। बहुत ही आराम से कट हो जाता है और आप इसकी फाइन कटिंग देख सकते हो, ये बहुत ही अच्छे से इक्वली कट हो जाता है। इतना बारीक प्याज खुद से कट करना बहुत ही मुश्किल है, नामुमकिन है, क्योंकि जो प्रोफेशनल होते हैं, जिनको आदत होती है, वो इस तरीके के कटिंग कर पाते हैं इक्वली और बहुत ही फास्ट वो करते हैं। पर ये तरीका आप देख लीजिए जिससे आपको ना आंखों में आंसू भी नहीं आएंगे और आपका जो प्याज है ना बहुत ही अच्छे से कट हो जाएगा, जो कि ग्रेवी के लिए और बिरयानी के लिए बहुत ही बेस्ट तरीका है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी चाकू का यूज़ नहीं करना है, पिलर की मदद से ये आपका काम आसान हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको आराम से करके दिखा रही हूँ, इससे भी ज़्यादा तेज़ी से आप प्याज को कट कर सकते हो, वो भी इक्वली और बारीक से बारीक। ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छे से ये कटिंग करता है और इसका रिजल्ट बिल्कुल आपके सामने है। देखिए कितने अच्छे से ये कटिंग हो रही है, वो भी कम टाइम में और कम मेहनत में। तो इस तरीके से प्याज काटोगे तो आज के बाद आपको खाना बनाने में और बिरयानी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि देखिए कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिसे करना अगर बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है तो बाकी काम हमारे रह जाते हैं, क्योंकि बिरयानी देखो रोज़ रोज़ तो नहीं बनती, अच्छी खासी बहुत ज़्यादा हम बनाते हैं, उसके लिए प्याज भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। तो इस तरीके से आप उस काम को आसान कर पाओ और बाकी कामों के लिए और खुद के लिए भी आपके पास टाइम रहेगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से कटिंग हो रही है। सबके घर में जो पिलर होता है ना, बस आप उसका यूज़ कीजिए, कुछ भी आपको और एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पे नहीं चाहिए। पिलर की मदद से इस तरीके से आप प्याज को पकड़ के एक साइड से खींचते जाइए। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने बहुत सारा प्याज काट के रखा है, आप भी ज़रूर ट्राई करें। आंखों में आंसू भी नहीं आएगा, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और हमें जैसा चाहिए वैसा बारीक प्याज भी हम काट पाएंगे। ये है प्याज पे छन्नी और पिलर का कमाल। आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.